गाधी बाग स्थित नंगा पुतला चौप के पास एक पाव भाजी के थेले में आग लगने से अफरातफरी मच गई ये हादसा रविवार राद करीब साड़े आठ बजे घटित हुआ जानकारी के मताबिक मुंबई चार्ट सेंटर के थेले में गैस पाइप लीकेज होने के कारण आग भड़ा कुठी और देखते ही देखते आग की लब्दों ने पूरे थेले को अपनी चपेट में ले लिया जिस वक्त ये हादसा हुआ उस दोरान रोजाना की तरह ही खान पान के लिए लोगों की भीर जमा थी आग लगने की खबर मिलते ही गंजी पेट फाइर स्टेशन की गाड़ी घटना स्थल पर पहुँची और आग पर काबु पाया गया फिलहाल इस घटना में किसी तरह की कोई जन्हानी नहीं हुई है गनीमत रही की गैस के सिलेंडर में ब्लास्ट नहीं हुआ वरना बड़ा हादसा हो सकता था इसी इलाके में कपड़े के बड़े शोरूम और गोदाम भी है और अगर आग भड़क जाती तो हालात संभालना मुश्किल हो जाता इलाके के दुकानदारों का कहना है कि सडक किनारे व्यवसाय करने वाले इन चाठ विक्रेताओं के कारण आये दिन यातायाग बाधित होता रहता है और बार-बार शिकायत और कारवाई होने के बाद भी स्थिती जैसे की तैसी बनी रहती है और अब आग लगने की इस घट